यहाँ पर मैंने इस तरीके से इस और एक पट्टी को रखा है और इस तरीके से जो कोने बन रहे हैं यहाँ से सीधा लगभग पॉइंट टू फाइव से भी कम लेते हुए यहाँ से इस तरीके से सिलाई करके निकालना है। दोनों कोने कोने से सिलाई निकलेगी तो ये एकदम सीधा जुड़ेगा। और आगे का वीडियो डिलीट हो गया है, इसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ। तो इस तरीके से अब इस पट्टी को हमें ब्लाउज़ के गले पर लगाना है, तो सीधे तरफ से रखते हुए पट्टी को और थोड़ा सा आगे का हिस्सा निकाल के नीचे की ओर मोड़ दिया है। और ये हमारा ब्लाउज़ सीधा है और ये हमारी पट्टी जो है ये उल्टी तरफ से रखी हुई है ताकि हमारे जोड़ जो है वो अंदर चले जाएं। तो इस तरीके से पॉइंट टू फाइव के करीब या एक दो सूत और लेते हुए इस तरीके से हमें किनारे किनारे सिलाई मारते जानी है, या फुट पॉइंट का एक पैर लेते हुए उस तरीके से हमें सिलाई मारनी है आराम से। और जब ये कंधे पे जोड़ आता है तो यहाँ पर हमें और एक पट्टी को थोड़ा सा खींच के रखना चाहिए, जिससे हमारे कंधे अच्छे से बैठे हुए आते हैं और कंधे शोल्डर पर से गिरते नहीं हैं। तो ये हमारा एक बहुत यूनिक सा टिप्स था आपके लिए। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से यहाँ पे भी मैं पट्टी को थोड़ा सा खींच रही हूँ, कपड़े को नहीं पट्टी को। और आगे आने के बाद थोड़ा सा थोड़ा सा ज़्यादा रखते हुए उसको फोल्ड करके अंदर कर देंगे ताकि वो मुड़ने के बाद अंदर चला जाए। तो ये देखिए इस तरीके से हमने पूरी सिलाई लगा दी है, देख सकते हैं। इसके बाद अब हम क्या करेंगे यहाँ पर कि इस तरीके से उसको खोल देना है, ऊपर की ओर ले जाना है और यहाँ पर अच्छी तरीके से दबाना है ताकि हमारा कपड़ा सेट हो जाए। अब देखिए यहाँ पर ये भी हमारा पॉइंट टू फाइव पर ही है, मतलब इतना ही मार्जिन लेना और एकदम आगे की साइड किनारे पर सिलाई मारते जाना है और कपड़े को अंदर से सेट करते जाना है ताकि हमारा कोई भी कपड़ा बाहर नीचे से ना निकले और अंदर अच्छी तरीके से दब जाए। तो ये पट्टी जब आप बनाएंगे तब आपको समझ में आएगी। और मेरी और एक पट्टी जो थी वो लगभग एक इंच चौड़ाई में थी। आप सवा एक इंच भी लेके स्टार्टिंग में आप बना सकते हैं। और ये पाइपिंग बनाने का सबसे अच्छा तरीका होता है। तो इस तरीके से ये पाइपिंग बनाना सबसे बेस्ट होता है। सिलाई तो आजकल चलाने लगे हैं, लेकिन सबसे सही और अच्छा तरीका और सबसे सुंदर तरीका यही होता है। और इससे बहुत ही प्यारा सा पाइपिंग बनता है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैं किनारे किनारे सिलाई को चला रही हूँ और ये बहुत ही आराम से बन जाता है। तो ये देखिए कितना चौड़ा है, लगभग पॉइंट टू फाइव के करीब ही चौड़ा है और से एक दो सूत आगे भी हो सकता है, लेकिन इससे पाइपिंग इतना रखेंगे तो आप बहुत ही सुंदर बनेगी। ऐसी बनेगी जैसे लगता है अंदर से कुछ इसमें धागा या थ्रेड डाला गया है और बिना थ्रेड के ही इतना अच्छा ये पाइपिंग बनके तैयार होता है। तो इस तरीके से अब जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको आप कट करके निकाल सकते हैं।
आपको लग रहा है कि ज़्यादा है तो उसको कट करके निकाल दीजिए बराबर से। और फिर इसके बाद हमें इसको अंदर की फोल्ड करना है। गोल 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 सा करने के बाद जो थ्रेड नीचे वाला सिलाई का दिखता है उसी के सहारे हमें सुई से उस धागे को लेते हुए ऊपर सिलाई करते हुए इस तरीके से बंद करते जाना है। सिलाई हमारा पीछे बाहर की ओर नहीं दिखेगा, ऊपर फ्रंट पे नहीं दिखेगा। तो सारे थ्रेड को लेते हुए थोड़ी थोड़ी दूरी पर हमें जैसे तुरपाई करते हैं उस तरीके से तुरपाई करते जाना है और इस तरीके से हमें पूरे गले को तैयार कर लेना है। यकीन मानिए यह गला बनाने पर बहुत ही सुंदर और बेहतरीन लगता है। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें। आपका हमारे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. बस इसी तरीके से बनाते जाएंगे।